हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 आधुनिक विश्व का यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम जानेंगे कि यूनिट फिफ्थ के अंदर में कितने चैप्टर्स हैं और उन चैप्टर के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बनते हैं, क्वेश्चंस कैसे बनते हैं और Exam में कैसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और उन क्वेश्चंस का मेनली आंसर कैसा लिखा जा सकता है, इसके बारे में हम इस वीडियो के अंदर में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो शॉर्ट वीडियो रहने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको समझ में आए। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारा टॉपिक जो यूनिट फिफ्थ है उसका टॉपिक का नाम है यूरोप का विस्तार। मतलब यूरोप का विस्तार किस प्रकार से हुआ उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। टोटल पांच चैप्टर आते हैं, जिसमें हमारा पहला चैप्टर है विजय और अधिग्रहण। ठीक है, इस चैप्टर का अगर आप टाइम पीरियड टाइमलाइन की बात करो तो 1500 से लेकर 1800 बीच का इसका टाइमलाइन रहता है, जिसके अंदर में यूरोप के देशों के द्वारा विश्व के अन्य देशों को विजय और अधिग्रहण के थ्रू अपना विस्तार करना किया जाने लगा। ठीक है, जो यूरोप के देश थे, मेनली यूरोप के देशों के अंदर में जो विस्तार करने वाली जो नीति थी वो किसकी देखने के लिए मिलती है, तो ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, ये जो इस तरह के देश थे उन्होंने विस्तार करने वाली नीति सबसे ज़्यादा अपनाई, जिसके तहत एशिया, अफ्रीका, अमेरिका के जो भी देश थे उनके ऊपर अपना विजय के थ्रू या फिर अधिग्रहण के थ्रू अपना विस्तार किया, अपने भूमि का विस्तार किया। ठीक है, समझ में आता है। सोलहवें चैप्टर की मैं बात करूं तो सोलहवें चैप्टर के अंदर में प्रवासन और आवासन की बात करते हैं। अब बहुत सारे लोग तो ये थे कि जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी या या फिर यूरोप, अमेरिका के जो भी बड़े बड़े देश थे, उन्होंने क्या किया कि युद्ध किया, युद्ध के बाद जीत गए और उसको विस्तार कर लिया। दूसरा ये था कि उसके ऊपर कब्जा कर लिया जबरदस्ती, बिना युद्ध के ही उस पर कब्जा कर लिया तो अधिग्रहण हो गया। ठीक है, इस तरीके से विस्तार हुआ। दूसरा तरीका ये था कि बहुत सारा लोग, मतलब बहुत सारे आदमी, बहुत सारे व्यक्ति, बहुत सारी जनता एक बड़ी मात्रा में एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित हो गए और उसको अपना घर जैसा बना लिया, तो वो भी एक विस्तार का कारण बनता है। ठीक है, आज के समय में भारतीय लोग हर जगह मौजूद हैं। अमेरिका के अंदर में, ठीक है, कनाडा के अंदर में अगर आप जाओगे तो कनाडा आपको लगेगा कि दूसरा पंजाब है। ठीक है, अमेरिका के अंदर में कई सारे स्टेट में जाओगे तो आपको लगेगा दूसरा गुजरात है। ठीक है, इसी तरह ब्रिटेन के अंदर में जाओगे तो आपको लगेगा एक दूसरा इंडिया है। तो पूरा इंडिया ना विस्तार किया, मतलब वो भी एक विस्तारवादी नीति है एक तरह से, पर अलग तरीके का विस्तार, जिसके अंदर में प्रवासन के अंदर में क्या होता है कि कोई व्यक्ति एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होता है और आवासन में क्या होता है कि वहां पर जाकर विस्थापित होने के बाद वहां पर घर व मकान बनाकर वहां पर रहने लगता है, तो ये प्रवासन और आवासन कहलाते हैं। पंद्रहवां और सोलहवां चैप्टर में से कुछ खास क्वेश्चन नहीं बनता है, ठीक है, नॉर्मल है, थोड़ा सा आप बस नज़र मार लीजिएगा, ज़्यादा इसमें से क्वेश्चन बनने के चांसेस नहीं रहते हैं। पर जब हम सत्रहवां, अठारहवां और उन्नीसवें टॉपिक की बात करते हैं तो ये इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं साम्राज्यवाद। साम्राज्यवाद है क्या? जब एक देश के द्वारा अपनी सीमा का विस्तार किया जाता है, ठीक है, सीमा का विस्तार करने के लिए कदम उठाए जाते हैं तो उसको हम साम्राज्यवाद कहते हैं।
सपोज करो कोई कंट्री है जिसकी सीमा इतनी थी, बाद में उसने बढ़ाकर इतनी कर दी, ठीक है। अभी कश्मीर की जो रणनीति है वो साम्राज्यवाद की रणनीति है, जो रूस की नीति है वो साम्राज्यवाद की नीति है, ठीक है। ये समझ सकते हो, अभी आज के समय में सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपको देखने के लिए मिल जाता है। पर अगर आप पीछे के एग्जाम्पल से कनेक्ट करो, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के अंदर में आई और भारत को गुलाम बनाया, क्या वो साम्राज्यवाद की नीति थी? तो नहीं, वहाँ पे साम्राज्यवाद की नीति नहीं कर सक कह सकते, पर अलग अलग दृष्टिकोण से उसे साम्राज्यवाद भी बोला जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अब अठारहवें टॉपिक की मैं बात करूं, अठारहवें टॉपिक के अंदर हम पढ़ते हैं उपनिवेशवाद। उपनिवेशवाद है क्या? तो उपनिवेशवाद क्या, वहां पे जिसने, जिस देश ने दूसरे देश पे कब्जा किया है, ठीक है, भारत के ऊपर ब्रिटेन आकर कब्जा किया, तो हम क्या हुए, ब्रिटेन क्या हुआ, एक तरह से हम ब्रिटेन के उपनिवेशवाद हुए, ठीक है। ब्रिटेन ने हमारे ऊपर अपना उपनिवेश कायम किया और हम उपनिवेशवाद कहलाए ब्रिटेन के, क्योंकि हम गुलाम हैं। और उपनिवेशवाद के अंदर में क्या होता है कि मेन मोटिव सीमा का विस्तार नहीं होता है, राज्य का विस्तार नहीं होता है, क्षेत्र का विस्तार नहीं होता है, वहाँ पे अर्थव्यवस्था में हस्तक्षेप मेन कारण रहता है, ठीक है। वहाँ पे पूंजीवाद का विस्तार मेन कारण देखने के लिए मिलता है। तो ब्रिटेन ने भी क्या किया, भारत के अंदर में आया, तो भारत के अंदर में जब आया तो पहली पलासी की जो लड़ाई लगी लड़ी गई थी, प्रथम पलासी की लड़ाई, उससे पहले तक ब्रिटेन ने क्या था, एक कंपनी के तौर पर भारत के अंदर में वर्क कर रहा था, ईस्ट इंडिया कंपनी के तौर पर वर्क कर रहा था। पर जैसे ही प्रथम पलासी के युद्ध में ब्रिटेन की जीत होती है, ठीक है, उसके बाद से भारत के अंदर में ब्रिटेन की जो नींव होती है वो मजबूत होती चली जाती है। नींव मजबूत होने के कारण से क्या होता है कि वो वहाँ पे रूल रेगुलेशन सेट करते हैं और धीरे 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 धन निकासी जैसे चीज़ें स्टार्ट कर देते हैं। मतलब भारत को अंदर अंदर खोखला बनाना शुरू करते हैं, लूटते हैं और लूट के ले जाते हैं अपने देशों के अंदर में। इसको आप समझ सकते हो। तो साम्राज्यवाद के अंदर में जो मेन मोटिव क्या होता है, सीमा का विस्तार करना, और उपनिवेशवाद के अंदर में क्या होता है कि मेन मोटिव अर्थव्यवस्था के अंदर में हस्तक्षेप करना, पूंजीवाद को बढ़ावा देना, ये मेन मोटिव यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो जो सत्रहवां और अठारहवां का एक क्वेश्चन बन जाता है, दोनों को कंपैरिजन करते हुए साम्राज्यवाद क्या है उपनि और उपनिवेशवाद को भी समझाइए, इस तरह से क्वेश्चन बन जाता है। या उपनिवेशवाद क्या है अतः साम्राज्यवाद को भी समझाइए, इस तरह से क्वेश्चन बन के आते हैं। तो दोनों इंडिविजुअली भी पूछे जाते हैं और एक साथ दोनों तुलनात्मक तौर पर भी पूछने के लिए मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। लास्ट अगर हमारा इस यूनिट की टॉपिक की बात करूं तो विउपनिवेशीकरण की हम बात करते हैं। विउपनिवेशीकरण क्या होता है, जब देखो उपनिवेशीकरण मतलब क्या, किसी देश को अपना गुलाम बनाना, उसके ऊपर अपना रूल अधिपत्य कायम करना और उसके अर्थव्यवस्था से हस्तक्षेप करना उपनिवेशीकरण कहलाता है। और विउपनिवेशीकरण मतलब उसकी अर्थव्यवस्था छेड़छाड़ नहीं करना, ठीक है, या फिर नहीं करने देना, विउपनिवेशीकरण कहलाता है। मतलब एक इसका नेगेटिव रूप आप इसको मान के चल सकते हो। विउपनिवेशीकरण की जो विचारधारा है, सबसे पहले 1932 में, ठीक है, जर्मनी इतिहासकार, जर्मनी के एक इतिहासकार थे, विद्वान थे, ठीक है, मेरिटेज जूलियस करके, उनके द्वारा ये विचारधारा सबसे पहले सामने आई, जिसके अंदर में राष्ट्रवादी जो समर्थक लोग थे भारत के अंदर में और भारत के बाहर भी, उन्होंने क्या किया, विउपनिवेशीकरण का आह्वान किया। इसके अंदर में क्या था कि उपनिवेशीकरण को चुनौती देना, उनके चीज़ों को मानने से मना कर देना। जैसे उपनिवेशीकरण में क्या था, अर्थव्यवस्था के साथ छेड़छाड़ करना, उसको रोकना, ठीक है, विउपनिवेशीकरण में होने लगा। धन निकासी को रोकना, इन सब जो चीज़ें थी उपनिवेशीकरण की जो भी चीज़ें थी उसको रोकने का प्रयत्न करना विउपनिवेशीकरण कहलाया। मतलब क्या, उपनिवेशीकरण का एक दूसरा फॉर्म जिसके अंदर में वो सारी चीज़ें नहीं की जाती, तो उसको विउपनिवेशीकरण कहलाया, ठीक है। और इसका मेन प्रखर रूप किसने दिखाया, तो राष्ट्रवाद के थ्रू इसको लीड किया गया। राष्ट्रवाद के जो विचारक थे उन सभी ने इसको विउपनिवेशीकरण का समर्थन दिया, ठीक है दोस्तों। तो ये लास्ट के जो तीन टॉपिक हैं वो इंपॉर्टेंट है, इनमें से क्वेश्चंस पीछे कई बार पूछे भी गए हैं। स्टार्टिंग वाले दो टॉपिक बस ऐसे ही आपको थोड़ा सा रफली देखना है जिससे आपको समझ में आ जाए, बस ये आपका यूनिट फिफ्थ के अंदर में पढ़ने के लिए था। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. और आपको आगे की यूनिट सिक्स की वीडियो चाहिए तो जो भी आपका रिस्पॉन्स होगा इस वीडियो के ऊपर में, फिर मैं आगे की वीडियो बनाऊंगा। अगर आपका रिस्पॉन्स नहीं तो वीडियो नहीं। तो friends thank you so much for watching me, bye bye, take care, all the best.